नमस्कार बच्चों, आप देख सकते हो हमारा क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कक्षा दसवीं कक्षा दसवीं की गणित का अध्याय एक का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वास्तविक संख्या है। और ये क्वेश्चन प्रश्न बैंक में भी दिया गया है, इसलिए प्रश्न बैंक के हिसाब से भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रश्न बैंक का क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सात है, वार्षिक परीक्षा में ये क्वेश्चन आ सकता है। तो इस क्वेश्चन को आपको मैं समझाऊंगा, आप लोग को समझना है, बारीकी से इसको लिख के भी चलना है। इसके लिए यहाँ पर हम डालेंगे हल, यहाँ पर हम डालेंगे, यहाँ पर हम डालेंगे हल। यहाँ पर हमको सिद्ध करना है कि सिद्ध कीजिए कि करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है। इसको हमको अपरिमेय सिद्ध करना है। अब पेपर में ये आ गया कि मान के चलो कि सिद्ध करो कि ये दिया गया है पेन है, ये दिया गया है पेन है। हमको ये सिद्ध करना है कि सिद्ध करो कि ये क्या है, पेन है। तो हम बोल देंगे भैया ये पेन नहीं है, ये मार्कर है। हमने इसको क्या मान के चलेंगे, हम इसको मार्कर मान के चलेंगे। और अंत में हम ये सिद्ध कर देंगे कि ये मार्कर नहीं है। और जब ये मार्कर नहीं है तो मतलब ये क्या है, ये एक पेन है। उसी प्रकार यहाँ पर हमको सिद्ध करना है कि करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है। हमको सिद्ध करना है करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है। यहाँ पर हम इसको परिमेय संख्या मान के चलेंगे और अंत में हम सिद्ध कर देंगे कि ये परिमेय नहीं है। अगर ये परिमेय नहीं है तो ये क्या होगी, ये अपरिमेय होगी। सबसे पहले यहाँ पर हम समझेंगे परिमेय संख्या किसको बोलते हैं और अपरिमेय संख्या किसको बोलते हैं। तो ऐसी संख्या जिसको अंश और हर के रूप में लिख सकते हैं, ऐसी संख्या जिसको भिन्न के रूप में लिख सकते हैं, अंश और हर के रूप में लिख सकते हैं, उन संख्या को हम परिमेय संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? परिमेय संख्या बोलते हैं। और ऐसी संख्या जिसको अंश और हर के रूप में नहीं लिख सकते उसको हम अपरिमेय संख्या कहते हैं। तो करणी करणी वाली जितनी भी संख्याएं होती है, करणी वाली जितनी भी संख्याएं होती है, चाहे वो करणी तीन हो या करणी चार हो या करणी पाँच हो, करणी वाली जितनी भी संख्याएं होती है, इन संख्याओं को हम अंश और हर के रूप में नहीं लिख सकते, इसलिए इनको अपरिमेय संख्या माना जाता है। अब ये अपरिमेय संख्या कैसे हमको यहाँ पर सिद्ध करना है, तो उसके लिए हम करणी तीन को परिमेय संख्या मान करके चलेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसके विपरीत माना, इसके विपरीत माना करणी तीन एक परिमेय संख्या है। करणी तीन एक क्या है, परिमेय संख्या है। हमको यहाँ पर सिद्ध करना है कि करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन हम इसका उल्टा मान के चलेंगे। इसके विपरीत माना करणी तीन एक क्या है, परिमेय संख्या है, और परिमेय संख्या को हर अंश और हर के रूप में लिख सकते हैं, इसलिए यहाँ पर हम लिख देंगे करणी तीन बराबर हो जाएगा ए बटे बी। अंश और हर के रूप में यहाँ पर मैंने इसको लिख दिया। जहाँ पर जहाँ पर जहाँ पर ए और बी सह अभाज्य संख्या है, ए कोमा बी, ए और बी क्या है, सह अभाज्य संख्या है, सह, जहाँ ए और बी सह अभाज्य संख्याएं है, जहाँ ए और बी क्या है, सह अभाज्य संख्याएं है, इसके विपरीत हमने यहाँ पर क्या मान ली कि करणी तीन एक क्या है, एक प्रकार की परिमेय संख्या है। करणी तीन बराबर हो जाएगा ए बटे बी, जहाँ पर ए और बी क्या है, यहाँ पर ए और बी से अभाज्य संख्याएँ है। यहाँ पर ए और बी क्या है, यहाँ पर ए और बी से अभाज्य संख्या है। से अभाज्य संख्या किसको बोलते हैं? ऐसी संख्या जैसे कि दो, तीन और दो, ऐसी संख्या जो किसी से नहीं कटती। यहाँ पर तीन और दो है ना, अगर मैं चार बटे छः लिखूंगा तो ये कट जाएगी, दो दूनी चार और दो तीन छः, इसलिए चार बटे छः यहाँ पर भाज्य संख्या है। लेकिन इससे अभाज्य किसको बोलेंगे? वे संख्याएं जो किसी से नहीं कटती उनको हम से अभाज्य बोलते हैं। जैसे कि ए और बी, ए और बी यहाँ पर क्या से अभाज्य संख्या है, मतलब दोनों संख्याओं में किसी का भी भाग नहीं जाता है। अब इसके बारे में कुछ नहीं, यहाँ पर मैंने एक मान लिया। अब सिंपल यहाँ पर हम तिर्यक गुणा कर देंगे, ऊपर वाले गुणा नीचे वाले के साथ और इसका गुणा इसके साथ कर देंगे। ए गुणित ए कर देंगे, ए गुणित एक कर देंगे और बी गुणित करणी तीन कर देंगे। तो बी इंटू करणी तीन को हो जाएगा यहाँ पर आपका बी करणी तीन बराबर को हो जाएगा बराबर, ए गुणित एक का हो जाएगा एक कम हो जाएगा यहाँ पर आपका ए, एक कम कितना हो जाएगा यहाँ पर आपका ए हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हो बी का हो जाएगा यहाँ पर आपका बी बराबर का बराबर, ए का हो जाएगा यहाँ पर आपका ए, और बराबर किस तरफ करणी तीन गुणे में है, बराबर किस तरफ करणी तीन काय में गुणे में है, पक्षांतर करेंगे। अब दोनों पक्षों का यहाँ पर हम वर्ग कर देंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, तिर्यक गुणा कर दिए, इसका मल्टीप्लाई इससे कर दिए हो गया, इसका मल्टीप्लाई इससे कर दिए, एक कम ए हो गया। अब वर्ग कर देंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर। यहाँ पर हम लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर वर्ग कर देंगे, इसका भी वर्ग कर देंगे। ये संख्या यहाँ पर बी करणी तीन लिखा है तो ये होगा बी करणी तीन, इसका कर दिया मैंने यहाँ पर वर्ग बराबर का हो गया बराबर, ए का हो जाएगा यहाँ पर ए का भी कर देंगे, यहाँ पर हम क्या कर देंगे वर्ग कर देंगे। इसके बाद कोष्टक का वर्ग है मतलब बी का ही वर्ग हो जाएगा, करणी तीन का वर्ग हो जाएगा, है ना। अब बी का वर्ग, बी स्क्वायर का यहाँ पर हो जाएगा आपको कितना, बी स्क्वायर हो जाएगा, वर्ग से करणी कट जाएगी, यहाँ पर बचेगा आपका सिर्फ तीन, बराबर का बराबर एक ही घात दो हो जाएगा एक ही घात दो। अब यहाँ से हम बी स्क्वायर का मान निकाल लेंगे तो बी स्क्वायर का हो जाएगा आपका बी स्क्वायर बराबर का बराबर एक ही घात दो का हो जाएगा एक ही घात दो, बराबर किस तरफ तीन जो है, बराबर किस तरफ तीन जो है वो बी स्क्वायर के गुणे में है, पक्षांतर करेंगे तो तीन बटे में जाएगा, तीन कहाँ पे जाएगा, तीन जाएगा यहाँ पर आपका बटे में, है ना। तो बी स्क्वायर का हो गया बी स्क्वायर बराबर हो गया एक ही घात दो बटे तीन। तो देखिए अब एक नियम होता है, एक नियम यहाँ पर क्या होता है, यदि एक ही घात दो में तीन का भाग जाता है, यदि एक ही घात दो में तीन का भाग जाता है तो ए में भी तीन का भाग जाएगा। ये एक प्रकार का प्रमेय होता है, है ना। प्रमेय क्या बोलता है, यदि प्रमेय यहाँ पर हमारा बोलते हैं यदि ए स्क्वायर में तीन का भाग जाता है, यदि ए स्क्वायर, यदि ए स्क्वायर कोमा तीन से विभाजित है, मतलब ए स्क्वायर में तीन का भाग जाता है, यदि ए स्क्वायर तीन से, यदि ए स्क्वायर तीन से विभाजित है, यदि ए स्क्वायर तीन से विभाजित है, मतलब कि ए स्क्वायर में यदि तीन का भाग जाता है, यदि ए स्क्वायर तीन से विभाजित है तो ए में भी तीन का भाग जाएगा, तो ए भी, तो ए भी तीन से, तो ए भी तीन से विभाजित होगा, तो ए भी तीन से विभाजित होगा।
यदि ए की घात दो में तीन का भाग जाता है तो ए में भी तीन का भाग चला जाएगा। यदि ए स्क्वायर तीन से विभाजित है तो ए भी तीन से विभाजित होगा। यहाँ पर हमारा ये प्रमेय होता है। क्लियर है? अब अगर ए में तीन का भाग जा रहा है, अब यहाँ पर रफ में समझाऊंगा, यहाँ पर मैं देखिए, अगर ए में ए में अगर तीन का भाग जा रहा है, यानी कि अगर नौ में अगर तीन का भाग जा रहा है तो भाग देंगे, तीन एक कम हो गया तीन और तीन तीन हो गया नौ, भाग कितने बार गया? तीन बार गया। मतलब नौ को यहाँ पर हम लिख सकते हैं, नौ को यहाँ पर हम लिख सकते हैं तीन गुणा तीन, तीन गुणा तीन। उसी प्रकार ए में तीन का भाग जा रहा है तो ए को हम क्या लिख देंगे? ए बराबर लिख सकते हैं हम, तीन का हो गया तीन और सी का हो गया सी, है ना। जैसे कि नौ का हो गया नौ बराबर, है ना, ए को यहाँ पर हम तीन सी लिख सकते हैं, है ना। यदि ए में तीन का देखो, यहाँ पर सिंपल सी बात यहाँ पर ये है, देखो यदि ए स्क्वायर में तीन से विभाजित है, यदि ए स्क्वायर में तीन का भाग जाता है, यदि ए स्क्वायर तीन से विभाजित है, यदि ए स्क्वायर तीन से विभाजित है तो ए में भी तीन का भाग जाएगा। और जब ए में तीन का भाग जा रहा है तो हम लिख सकते हैं ए बराबर थ्री सी, ए बराबर यहाँ पर हम लिख सकते हैं तीन सी, क्योंकि ए में तीन का भाग जाता है इसलिए हम ए बराबर ए का हो गया ए बराबर यहाँ पर लिख देंगे हम तीन सी, यहाँ पर हम लिख सकते हैं ए बराबर तीन सी, है ना। इसको आपको समीकरण एक नाम देना है, हो गया आपका समीकरण नंबर एक। अब ए का मान कहाँ रख देंगे? ए के इस मान को हम समीकरण एक में रख देंगे। ए का मान कहाँ रख देंगे? ए का मान समीकरण एक में रख देंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे ए का मान समीकरण एक में रखने पर, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? यहाँ पर हम लिखेंगे ए का मान, ए का मान, ए का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर ए का मान रख देंगे हम कहाँ? समीकरण एक में। ए का मान समीकरण एक में। समीकरण एक क्या है? समीकरण एक यहाँ पर हमारा है बी करणी तीन की होल घात दो बराबर एक ही घात दो। समीकरण एक यहाँ पर क्या हमारा? समीकरण एक यहाँ पर हमारा है बी करणी तीन की होल घात दो बराबर एक ही घात दो। ये हमारा समीकरण तीन है ना, समीकरण एक है यहाँ पर हमारा ना। अब बी करणी देखो बी की घात दो को जाएगा बी की घात दो, वर्ग से करणी कट जाएगी, यहाँ पर बचेगा आपका तीन बराबर का बराबर। ए का मान कितना है? ए का मान है तीन सी। ए का मान कितना है? ए लिखा है, ए का मान है तीन सी। ए का मान रख देंगे यहाँ पर हम तीन सी, घात दो को जाएगा घात दो। इसके बाद कोष्टक खोल लेंगे, तीन बी की घात दो का यहाँ पर जाएगा आपका तीन बी की घात दो। देखिए तीन बी की घात दो को जाएगा यहाँ पर आपका तीन बी की घात दो बराबर, और यहाँ पर आपका है तीन सी की घात दो, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे कितना? तीन सी की होल घात दो। क्लियर है? यहाँ पर हम इस प्रकार से यहाँ पर हम लिख लेंगे। इसके बाद तीन बी की घात दो को जाएगा तीन बी की घात दो बराबर तीन की भी घात दो सी की भी घात दो, तीन की घात दो मतलब तीन गुणे तीन और तीन का वर्ग होता है तीन तिया नौ, और सी की घात दो को जाएगा सी की घात दो। अब बी की घात दो का हो जाएगा बी की घात दो बराबर का हो जाएगा, देखिए इसको तीन बी की घात दो बराबर नौ सी की घात दो है, इसको इस तरफ लिख दूंगा, इसको इस तरफ ले लूँगा। नौ सी की घात दो को हो जाएगा नौ सी की घात दो बराबर का बराबर, और तीन बी की घात दो को इस तरफ ला लेंगे, तीन बी की घात यहाँ पर हो जाएगा आपका दो। अब सी की घात दो का यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, सी की घात दो का हो जाएगा यहाँ पर आपका सी की घात दो बराबर का बराबर तीन बी की घात दो को हो जाएगा तीन बी की घात दो बराबर किस तरफ नौ सी स्क्वायर के गुणे में पक्षांतर करेंगे तो नौ जाएगा यहाँ पर आपको बटे में, सी की घात दो को जाएगा सी की घात दो बराबर बी की घात दो को जाएगा बी की घात दो बटा, काट देंगे यहाँ पर तीन एक कम तीन बटे तीन तिया तीन एक कम तीन और बटे तीन तिया नौ, नीचे बचेगा आपका तीन है, तीन एक कम तीन तीन तिया नौ।
मतलब कि यदि बी स्क्वायर में तीन का भाग जाता है तो बी में भी तीन का भाग जाएगा। हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? हम लिखेंगे यदि बी स्क्वायर में तीन का भाग जाता है तो बी में भी तीन का भाग जाएगा। यदि बी स्क्वायर तीन से विभाजित है तो बी भी तीन से विभाजित होगा। यहाँ पर हम लिखेंगे यदि यदि बी स्क्वायर तीन से विभाजित है, यदि बी स्क्वायर कोमा तीन से तीन से विभाजित है, यदि बी स्क्वायर तीन से विभाजित है, यदि बी स्क्वायर में तीन का भाग जाता है, यदि बी स्क्वायर तीन से विभाजित है तो बी भी तो बी भी तीन से तीन से विभाजित होगा, तो बी भी तीन से विभाजित होगा। मतलब कि यदि बी स्क्वायर में तीन से भाग जाता है तो बी भी तीन से विभाजित होगा, बी स्क्वायर तीन से विभाजित है तो बी भी तीन से विभाजित होगा। अब देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि बी में भी तीन का भाग जा रहा है, बी भी तीन से विभाजित होगा, और यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि ए भी तीन से विभाजित होगा। मतलब कि हम आप बोल रहे हैं कि भैया ए में भी तीन का भाग जाएगा, ए भी तीन से विभाजित होगा और बी भी तीन से विभाजित होगा। मतलब कि ए में भी तीन का भाग जाएगा और बी में भी तीन का भाग जाएगा। अगर ए में भी तीन का भाग जा रहा है और बी में भी तीन का भाग जा रहा है तो ये दोनों संख्या से अभाज्य संख्या हो ही नहीं सकती, है ना कि नहीं? क्योंकि से अभाज्य संख्या उन संख्या को बोलते हैं जिनमें किसी का भाग ना जाए। लेकिन अब भी हमने क्या लेकर के आया कि इसमें ए का भी भाग तीन का, ए में भी तीन का भाग जा रहा है और बी में भी तीन का भाग जा रहा है, ए भी तीन से विभाजित और बी भी तीन से विभाजित है। जबकि हमने ऊपर माना है कि भैया ए और बी क्या है, से अभाज्य संख्या है। तो दोनों बातें एक दूसरे का विरोध कर रही है। ऊपर हम बोल रहे हैं कि भैया ये दोनों संख्याएं से अभाज्य संख्या है और नीचे हम बोल रहे हैं कि ये दोनों संख्या में तीन का भाग जा रहा है। तो दोनों बात दोनों बात दोनों बात एक दूसरे का विरोध कर रही है। और विरोध कब होता है? जब हम कुछ ना कुछ गलती करते हैं तभी हमको विरोध मिलता है। तो यहाँ पर हमको ये विरोध इसलिए प्राप्त हुआ क्योंकि शुरू में हमने जो कल्पना कर रहे थे कि करणी तीन एक परिमेय संख्या है, ये कल्पना हमारी गलत थी, इसी कारण यहाँ पर हमको विरोध प्राप्त हुआ। अतः करणी तीन एक परिमेय संख्या नहीं है, मतलब करणी तीन एक क्या है, करणी तीन एक प्रकार की अपरिमेय, अतः करणी तीन एक प्रकार की क्या है, अपरिमेय संख्या है, है ना। देखिए तो बी भी यहाँ पर तीन से विभाजित होता है, है ना, होता है, है ना। परंतु परंतु ए कोमा बी, परंतु ए कोमा बी तो से अभाज्य संख्या है। ए कोमा बी क्या है यहाँ पर आपकी, से है अभाज्य संख्या है। ए कोमा बी क्या है यहाँ पर आपकी, से है अभाज्य संख्या है। ए कोमा बी आपकी क्या है, से अभाज्य संख्या है। ए भी आपकी से अभाज्य संख्या और बी भी क्या है आपकी, बी भी यहाँ पर आपकी एक से अभाज्य संख्या है। दोनों संख्या आपकी से अभाज्य संख्या है, है ना। अतः यहाँ, अतः यहाँ विरोधाभास प्राप्त होता है। अतः यहाँ पर, अतः यहाँ पर विरोधाभास प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है, विरोधाभास। अतः यहाँ पर विरोधाभास प्राप्त होता है, प्राप्त होता है, है ना। यहाँ पर विरोधाभास प्राप्त होता है। विरोधाभास हमको क्या प्राप्त हो रहा था, क्योंकि हमने शुरू में जो कल्पना कर रहे थे कि करणी तीन एक परिमेय संख्या है, वो गलत थी, है ना। यह विरोध, यह विरोधाभास इसलिए प्राप्त होता है, यह विरोधाभास इसीलिए ये विरोधाभास इसीलिए प्राप्त होता है, यह विरोधाभास इसलिए प्राप्त होता है क्योंकि हमारी कल्पना गलत थी, क्योंकि हमारी क्योंकि हमारी कल्पना क्योंकि हमारी कल्पना गलत थी कि करणी तीन करणी तीन एक परिमेय संख्या है। ये हमने गलत माने थे, इसी कारण हमको यहाँ पर विरोधाभास प्राप्त हुआ। एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। और जब है ना ये कल्पना हमारी गलत थी, और जब करणी तीन परिमेय संख्या नहीं है तो क्या है, अतः करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है, अतः करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है। देखिए दोस्तों, मैं थोड़ा तेज लिख करके समझा रहा हूँ, इसी कारण राइटिंग थोड़ी ख़राब आ रही है और बहुत दिन में मेरी अभी तक ब्लैक बोर्ड पर वाइट बोर्ड पर लिखने की हैबिट है, बहुत दिनों बाद कॉपी में लिख रहा हूँ, उस कारण राइटिंग थोड़ी ख़राब आ रही है, आप एडजस्ट कर लेना। आप बोलोगे तो जमा करके भी लिख-, लिखना शुरू कर दूंगा मैं, लेकिन जमा के लिखूंगा तो आप वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा।